Hello and a very warm welcome everyone. आज है ट्वेंटी थर्ड ऑफ दिसंबर और डे है फ्राइडे। तो स्टार्ट करते हैं आज के TheHindu के कंप्लीट एनालिसिस को। वेट, एक बात बतानी थी आपको। आज ना नेशनल फार्मर्स डे है और ये सेलिब्रेट किया जाता है हर साल ट्वेंटी थर्ड ऑफ दिसंबर को। क्यों? क्योंकि ट्वेंटी थर्ड ऑफ दिसंबर को मिस्टर चरण सिंह चौधरी, जो हमारे फिफ्थ पीएम थे, उनका बर्थ एनिवर्सरी है, मनाई जाती है। हेंस इसी दिन को as a national farmers day याद किया जाता है। सो, आपसे क्वेश्चन है, ग्रीन रिवॉल्यूशन कब स्टार्ट हुआ था और अगर स्टार्ट हुआ था ग्रीन रिवॉल्यूशन तो कौन से दो मेजर क्रॉप्स थे उनके लिए हुआ था? प्लीज़ कमेंट करके बता देना। स्टार्ट करते हैं एनालिसिस अपना। सो, पहला है साहित्य अकेडमी अवार्ड के बारे में। अरु-, अनुराधा रॉय जी को और ऐसे और तेईस जैसे लोग हैं उन्हें अवार्ड दिया गया है, साहित्य, साहित्य अकेडमी अवार्ड। ये हर साल इसी टाइम पे दिया जाता है एंड ये अवार्ड आपके लिए इम्पोर्टेंट है। ऐसे अवार्ड्स पे क्वेश्चन आया है, अवार्ड रहे, दूसरे, अ, आर्मी के रिलेटेड गैलेंट्री अवार्ड हुए, ये सारे अवार्ड्स पे क्वेश्चन आते हैं। सो थोड़ा स्टैटिक इन्फॉर्मेशन देख लें साहित्य अकेडमी अवार्ड के बारे में। साहित्य अकेडमी अवार्ड जो है ना वो नाइनटीन फिफ्टी फोर पे एस्टेब्लिश हुआ। ये मेनली ना, वेट मैं पेन ले लूँ, हाँ, लिटरेरी वर्क पे फोकस करता है, मतलब लिटरेसी वर्क में किसने क्या किया उस पे। ये ना चौबीस अवार्ड दिए जाते हैं एनुअली। लैंग्वेज के ऊपर कोई वर्क करता है, कोई, अ, कोई बुक लिखते हैं या ऐसा कुछ करते हैं तो उस पे दिया जाता है। अब इसमें ना ट्वेंटी टू लैंग्वेजेस जो है ना इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन की, उनके ऊपर उन, उन लैंग्वेजेस में कोई लिखता है तो, और इंग्लिश और राजस्थानी दो और लैंग्वेज ऐड करके, मतलब टोटल चौबीस लैंग्वेज में और किसी ने लिटरेरी वर्क लिखा है तो उसे मिलता है। अब मेरा क्वेश्चन ये है कि ट्वेंटी टू लैंग्वेजेस कौन सी हैं और कौन से शेड्यूल में डिस्कस की हैं। अब लैंग्वेज तो मैं आपको बता देती हूँ, शेड्यूल आप देख लेना, ठीक है। लैंग्वेज हैं, अ, कश्मीरी, सिंधी, पंजाबी, हिंदी, बंगाली, असमी, उड़ियाई, गुजराती, मराठी, कन्नड़, तेलुगु, तमिल, मलयालम, असमी, मणिपुरी, कोंकणी, नेपाली, संस्कृत, बोडो, डोगरी, मैथिली, संथाली। हो गई बाईस। चलो आ, आगे जाएं तो ये जो है ना second highest literary honour award है। इससे पहले आता है जनपद अवार्ड, सेकंड हाईएस्ट है, ठीक है, लिटरेसी के, अ, जो लिटरेरी वर्क होता है उनमें। अब ये अवार्ड किसे किसे दिया जाएगा, क्या क्राइटेरिया है इसकी? पहली क्राइटेरिया सबसे बड़ी, इंडिया का नेशन नेशनल होना चाहिए, एंड सेकेंडली, अ, वो लिटरेरी वर्क में इन्वॉल्व हो, आउटस्टैंडिंग कंट्रीब्यूशन हो उनकी कोई बुक या ऐसी लिटरेरी वर्क में, तो यही है। अब साहित्य अकेडमी अवार्ड के बारे में यही था, तो आपको यही जानना है। हर साल चौबीस अवार्ड दिए जाते हैं, बाईस लैंग्वेज प्लस इंग्लिश और राजस्थानी, और सेकंड हाईएस्ट लिटरेरी अवार्ड है, और नाइनटीन फिफ्टी फोर में एस्टैब्लिश हुआ था।
अब आगे जाएं तो इसके ऊपर ये वाला आर्टिकल है, ये बात करता है कि सेंटर ने ना एमएसपी जो मिनिमम सपोर्ट प्राइस है उस कॉटन की वो इंक्रीज़ कर दी, बट फार्मर्स को और चाहिए। अब आप पूछोगे ये एमएसपी क्या होता है? एमएसपी पता, जैसे आपने कोई क्रॉप उगाया और उसकी मार्केट में डिमांड है या नहीं है, बट वो क्रॉप अगर डिमांड नहीं हुई तो आप उस क्रॉप का क्या करोगे? बहुत सारी खेती करता है ना, तो अगर ये क्रॉप मार्केट में नहीं बेच रहा तो आप जाके गवर्नमेंट के पास जा सकते हो और गवर्नमेंट इस क्रॉप के बदले आपको रुपए देगी, फिर चाहे गवर्नमेंट को वो प्रोडक्ट चाहिए या नहीं चाहिए तो वो देगी। तो मिनिमम सपोर्ट प्राइस ये होता है कि एटलीस्ट इतनी अमाउंट तो गवर्नमेंट आपको देगी ही, ये होता है। तो गवर्नमेंट ने ना मिनिमम सपोर्ट प्राइस कुछ क्रॉप्स पे लगाई है, अराउंड, अ, कुछ ट्वेंटी टू जैसे कुछ क्रॉप्स हैं उन्हीं पे मिनिमम सपोर्ट प्राइस लगाई है। ट्वेंटी थ्री खरीफ, अ, ट्वेंटी थ्री क्रॉप्स हैं तो उन पे लगाई है। एंड, अ, फार्मर्स कह रहे हैं कि हमें और चाहिए, इतनी से कुछ नहीं होगा। तो इसी के बारे में है। एक्चुअली ना, अ, फार्मर्स ने कॉटन उगाया तो उनका जो कॉटन था ना last month, sorry last March में, वो गवर्नमेंट ने लिया पंद्रह हज़ार रुपये क्विंटल के भाव से और मार्केट में उन्हें एटी फाइव थाउजेंड क्विंटल के हिसाब से मिल रहा है। तो इसी बात पे ना, अ, इन्होंने कहा कि इतना सस्ता हम नहीं दे सकते, हेंस यही है। फिर आगे जाएं तो ऊपर ये रहा collegium system के बारे में। अ, सेंटर ने वापस कहा कि ये collegium system ना ट्रांसपेरेंसी को लूज़ कर रहा है, मतलब ट्रांसपेरेंसी, ट्रांसपेरेंसी नहीं है इसकी वजह से, नेपोटिज्म होता है। तो यही बात किरण रिजिजू जी ने कही है। तो आपको ना एक collegium system के बारे में जानना होगा। collegium system में पता क्या होता है कि, अ, चार जजेस होते हैं प्लस एक चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया होते हैं, ये साथ में बैठ के एक जज को अपॉइंट करते हैं। ये जज मतलब chief justice of India, outgoing जो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया है ना वो coming chief justice of India को अपॉइंट करते हैं चार जजेस की बेंच में बैठा के। तो ये होता है। बट इसके अंदर आप देखोगे ना ये चारों से मतलब ये पांचों लोग जो है ना वो जज ही हैं। हेंस किरण रिजिजू जी कह रहे हैं कि ये ट्रांसपेरेंसी की कमी है। अगर देखो अगर कोई किसी का रिश्ता निकला, कुछ निकला, फ्रेंड निकला, कुछ भी हो, तो इसमें इन केस में ना नेपोटिज्म दिखता है, क्योंकि ट्रांसपेरेंसी नहीं है, कोई और बॉडी नहीं है। तो किरण रिजिजू जी यही कह रहे हैं कि ट्रांसपेरेंसी की कमी है। फिर आगे जाएंगे तो ये सर्विकल कैंसर के बारे में है, इस साइड देखना। हाँ, नाइनटीन से फोर्टीन ईयर की जो बच्चियां हैं ना उन्हें सर्विकल कैंसर के लिए वैक्सीन लगाने की बात कही जा रही है, तो उसी के बारे में है।
आ, ये ना वैक्सीन किस पे? सर्विकल कैंसर। सर्विकल कैंसर क्या होता है मैं भी आपको बताऊंगी, पहले आर्टिकल डिस्कस कर लें। इसके लिए ना एक इंडिजिनियसली बिल्ड वैक्सीन है, सार्कवैक जो वैक्सीन है वो मिड ट्वेंटी थर्टी तक आ जाएगी। और फिर इसे अभी डीसीजी ने अप्रूवल भी दे दिया है कि हाँ, ड्रग कंट्रोल जनरल जो है ना उन्होंने अप्रूवल भी दे दिया है कि हाँ ये सही है, इसे आप स्टार्ट कर सकते हो। एंड फिर आगे जाएं तो ये ना क्योर करेगी, किसे क्योर करेगी? सर्विकल प्रिवेंट करेगी और क्योर करेगी सर्विकल कैंसर को, जो second most common cancer causing बीमारी है इंडियन वुमेंस के लिए। और तो और ये जो सर्विकल कैंसर है ना, ये फोर्थ मोस्ट कॉमन कैंसर है वर्ल्ड ग्लोबली, रीज़न है कैंसर का वुमेंस के लिए ग्लोबली। सो यही है आर्टिकल में। सो जो बच्चियाँ नाइन से फोर्टीन ईयर की है ना और स्कूल जाती हैं उन्हें स्कूल में लगवाई जाएगी, और जो स्कूल नहीं जाती उन्हें घर पे भी डोर डोर्स टू डोर दी जाएगी। अब ये ना वैक्सीन ह्यूमन प्लोपेनियल वायरस जो है ना एच पी वी, उसकी वैक्सीन है। अब ज़रा सर्विकल कैंसर के बारे में बात करते हैं। पहले ना आप ये देख लो कि सर्विकल कैंसर क्या, पहले अब नोट्स पढ़ लो, बाद में देखेंगे कैंसर क्या होता है। देखो ये ना सेक्सुअली ट्रांसमिटेड इन्फेक्शन है, मतलब इंटरकोर्स से फैल सकता है। और ये कहाँ होता है? अ, ये लोअर पार्ट ऑफ, देखो एक सेकंड मैं आपको ड्रॉ करके बताती हूँ, वेट। ये फीमेल जेनाइटल पार्ट है, इसके अंदर इस साइड होता है सर्विक्स, इधर यूट्रस और नीचे होता है वजाइना। तो ये ना सेक्सुअल इंटरकोर्स के टाइम पे सर्विक्स के टाइम इधर ना ट्यूमर जन आ, आ जाता है इस इन्फेक्शन की वजह से, एंड ये ट्यूमर, ये जो कैंसरस सेल हैं वो ट्रांसमिट हो जाती हैं इसीलिए। और ये बहुत बड़ी बीमारी है, मतलब सेकंड मोस्ट प्रिवलेंट है फिफ्टीन टू फोर्टीन की एज में। और जो टोटल वर्ल्ड में जितना सर्विकल कैंसर होता है ना उसमें से वन फिफ्थ है ना इंडियन वुमेंस को होता है। इतनी ज़्यादा मेजर प्रॉब्लम है और one point two three lakh cases आते हैं हर साल। अब ये जो है ना वैक्सीन वो एंटीबॉडी बनाती है वायरस के अगेंस्ट, इस प्रोसीजर पे वर्क करती है और ये काफ़ी लो कॉस्ट है। वेरिस कंपेयर करें इसे दूसरी वैक्सीन से, जैसे मार्क की और गैलियो स्मिथ की, इनकी वो काफ़ी कॉस्टली हैं। और ये वैक्सीन कब लगानी चाहिए? फर्स्ट सेक्सुअल इंटरकोर्स से पहले।
ठीक, यही था। एंड अब ना आप ज़रा इसका डायग्राम, अब ये देखो मैंने कहा था ये यूट्रस है, तो यूट्रस है, उसके बाद सर्विक्स आता है, उसके बाद वजाइना। तो जब ना ये जो कैंसर है ना इस पोर्शन में आता है, इस पोर्शन में बनता है एंड ये धीरे धीरे स्प्रेड होता है और मतलब अर्ली स्टेजेस में तो ठीक है, बट जब ज़्यादा हो जाता है ना तो ये बॉडी के ब-, दूसरे पार्ट्स में भी चला जाता है, फिर और ज़्यादा दिक्कत आ जाती है। सो, यही था सर्विकल कैंसर के बारे में। अब आगे चलते हैं न्यूज़पेपर पे। मेजर मेजर आर्टिकल्स तो कवर हो गए हैं, अब एडिटोरियल रह गए। सो, ये रहा। हाँ, जम्मू एंड कश्मीर के अंदर की बात है कि जो न्यू रूल है ना लैंड ग्रांट के ऊपर, उसके बारे में। एक्चुअली जम्मू एंड कश्मीर में जो लैंड लेते थे ना होटल्स वगैरह और ये सारी चीज़ें, वो ना जो लीज था वो अब लीज एक्सपायर कर दिया है और अब री वापस से लीज लेने के लिए अलाउ नहीं है, ऐसा कह रहे हैं। जो देखो अब लीज लेते हैं किसी भी लैंड को, जैसे कोई भी टेरिटरी ले लो या कुछ कुछ भी एक पार्ट ऑफ लैंड ले लो, वो सौ सौ साल तो नहीं, निन्यानवे साल के लिए लेते हैं या वेरी करता है ये, तो ये ना रिन्यू हो जाता है। तो ये रिन्यू होने वाली प्रोसेस ना आप कैंसिल कर दिए, ये बात है। तो इसी के बारे में है। एंड पहले ये जो लीज था ना, जो नाइनटीन नाइन्टी नाइन या फोर्टी इयर्स तक के लिए था, वो आप वापस से नहीं कर पाएंगे। एंड अगर अगर अब आपको लेना है तो सेक्शन 11 आर्टिकल वन एटी सॉरी 1872 के अंडर लेना होगा और इसके अंदर लीज अलाउ नहीं है। अब अब लेने के लिए कौन, अच्छा ये तो ठीक हो गया, अब कौन ले सकता है लीज पे? देखो अब आप अगर आपको लेना है ना तो अब आप sorry educational, health, agriculture, tourism, development, इन सारे वर्क के लिए आप ले सकते हो। बट ये बात याद रखनी है कि आप एग्रीकल्चर लैंड ना लो। और जिन और इसके अंदर आगे बताया कि आ, क्या ये इसका इम्पैक्ट क्या होगा इस अमेंडमेंट का। तो इसका इम्पैक्ट कह रहे हैं कि गुलमार्ग के अंदर जैसे फेमस टूरिस्ट हॉटस्पॉट है जो गुलमार्ग, उसके अंदर 59 जो होटल्स हैं ना उसमें से 56 जो होटल है ना वो लीज पे ही हैं। अब उनका क्या होगा? तो इस पे जो अपोजिशन की पार्टी है वो ये कह रही है कि ये जो डिसीजन है ये बहुत प्रॉब्लम क्रिएट करेगा एंड ये सिंपली जो कश्मीरी लोग थे और जो जो लैंड ग्रांट पे ले लेते उन्हें बाहर निकाल के बाहर के लोगों को बुलाने के काम कर रहे हैं। तो ऐसा कुछ बातें हैं, गिस्ट पढ़ लेते हैं इसकी।
According to the new land law lease जो है ना वो एक्सटेंड नहीं करी जाएगी, ठीक है। एंड जो एल जी, अच्छा यूनियन टेरिटरी है जम्मू एंड कश्मीर, है ना, तो यूनियन टेरिटरी के अंदर जैसे, अ, स्टेट के अंदर गवर्नर होता है, कंट्री के अंदर प्रेसिडेंट होता है, यूटी के अंदर कौन होगा? यूटी के अंदर, अ, लेफ्ट लेफ्टिनेंट जनरल होते हैं। अच्छा, लेफ्टिनेंट जनरल और एक और, अ, चार, मतलब तीन यूटीज़ हैं, उनके अंदर लेफ्टिनेंट जनरल होंगे और बाकियों में लेफ्टिनेंट जनरल नहीं होंगे। तो यही है जम्मू एंड कश्मीर के अंदर लेफ्टिनेंट जनरल है। ये आपको ना, अ, लक्ष्मीकांत के अंदर मिल जाएगा पूरा चैप्टर यूटी का। शेड्यूल, शेड्यूल कौन सा है? शेड्यूल 8 है maybe UT, sorry part 8, sorry part 8 के अंदर बात की गई है यूटी के बारे में। लक्ष्मीकांत खोल के पढ़ लेना, अच्छा चैप्टर है। चलो आगे जाएँ तो, अ, ये ल-, अगर लैंड लेना भी है तो किस किस बेसिस पे, एजुकेशनल, हेल्थ, स्किल, टूरिज्म और इन सारी बातों पे ले सकते हैं। और इसका इम्पैक्ट मे बी पॉजिटिव आए या नेगेटिव आए, अब ये तो फ्यूचर ही बता सकता है। सो, अ, सॉरी, हाँ ये हो गया। इसके बाद टेक्स्ट एंड कॉन्टेक्स्ट का तो हो गया। हाँ ये अच्छा, अ, ये दो जजेस हैं। वैकेंसी, सॉरी वैकेशंस के ऊपर बात की जा रही है, ये जजेस जो इतने वैकेशंस लेते हैं उसके बारे में। तो चलो बात करते हैं। ये दोनों जजेस ही हैं, एक रिटायर्ड जज है और एक सीनियर एडवोकेट है। तो सुप्रीम कोर्ट के अंदर कितनी, अ, हॉलीडेज, हॉलीडेज़ होती है आपको पता है? अ, सुप्रीम कोर्ट के अंदर, अ, 40 हो-, होली की हॉलीडे होती है, फिर समर वेकेशन होती है, फिर दिवाली की हो-, हॉलीडे होती है। तो ऐसे ही बहुत सारे वेकेशंस होते हैं। और रिसेंटली किरण रिजिजू जी ने भी कहा था कि इतने सारे वेकेशंस होते हैं, वेकेशंस नहीं करो तो ही पेंडेंसी ऑफ केसेस ख़त्म होगी, ऐसी सारी बातें हुई थी। तो इसी के बारे में, अ, रिप्लाई देते हुए जो हमारे चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया हैं चंद्रचूड़ जी, उन्होंने कहा कि इस बार तो हम लोग, अ, जो बेंच होती है ना जजेस की वेकेशंस में, वो भी नहीं बैठाएंगे। तो यही बात है। अब ये जो दो लोग हैं ना, इन्होंने पूरी कन्वर्जेशन की है और पूरी कन्वर्जेशन में इन्होंने ही बातें की। तो स्टार्ट करते हैं दोनों की कन्वर्जेशन। सो जो जजेस हैं ना, उन्हें वेकेशंस की क्या ज़रूरत है? कोर्ट्स मतलब why do courts go on vacation, क्यों जाते हैं वो?
सो, uh, ये कह रहे हैं कि जजेस को वेकेशन की ज़रूरत इसलिए है क्योंकि उन्हें रेस्ट चाहिए। क्यों चाहिए रेस्ट? बिकॉज डेली ना इतने सारे मैटर्स आते हैं, फिर वो काफ़ी कॉम्प्लेक्स हो जाते हैं, उन्हें पढ़ना पड़ता है, काफ़ी टाइम लगता है उन्हें पढ़ने में एंड रिसर्च वगैरह करनी पड़ती है, ये कह रहे हैं। और काफ़ी सारे बैकलॉग्स भी होते हैं सिस्ट केसेस के, तो वेकेशन पे क्यों जाना है आपको? तो इन्होंने कहा कि ऐसा नहीं है कि हम ही वेकेशन पे जाते हैं, पूरी कंट्री की डेटा दी है कि जैसे ऑस्ट्रेलिया है वो खाली 97 डेज़ वर्क करता है, ऑस्ट्रेलियन जो कोर्ट है वो। फिर नाइन वन नाइन्टी से वन नाइन्टी फोर डेज़ खाली वर्क करते हैं। एंड फिर सिंगापुर की कोर्ट 145 डेज़ वर्क हॉलीडे रहती है। यूके की कोर्ट 180 डेज़ की हॉलीडे लेती है, कनाडा की कोर्ट 120 डेज़ की। सो हॉलीडेज़ के बारे में कह रहे हैं कि ऐसा नहीं है कि इंडिया की कोर्ट सबसे ज़्यादा हॉलीडे लेती है। देन यही कह रहे हैं कि जो जजेस का काम होता है वो अलग होता है, उन्हें काफ़ी सारी रिसर्च वगैरह करनी पड़ती है। वैसे जो पॉलिटिशियन होते हैं उन्हें ज़्यादा कुछ काम नहीं होता, उन्हें खाली रिबन कट करनी होती है, कुछ स्पीच वगैरह देनी होती है, उन्हें रिसर्च और डेवलपमेंट का काम नहीं करना पड़ता। फिर ये आगे कह रहे हैं, could you elaborate on working done by जजेस ड्यूरिंग वेकेशंस? तो uh, क्या क्या जज वर्क करते हैं वेकेशंस पे, ये कहना है। तो इसमें ना जजेस क्या क्या वर्क करते हैं, इन्होंने कहा कि जज काफ़ी काम होते हैं, ये दूसरी दूसरी कंट्रीज़ के जो जजमेंट्स हैं उसे पढ़ते हैं। कोई ऐसा केस आ गया जिसमें उन्हें कोई एम्बिग्यूटी है, कोई दिक्कत है, तो वो दूसरे कंट्रीज़ के जुडिक्शन पढ़ते हैं। फिर जो नेशनल सेमिनार्स होते हैं उनके अंदर क्या बात हुई, क्या वो उससे कॉन्फ्लिक्ट खा रहा है कोई लॉ, और काफ़ी सारी रिसर्च वगैरह करनी पड़ती है। तो इसी के बारे में है। एंड फाइव जजेस की जैसे अब आगे क्वेश्चन पूछा कि क्या जब वैकेशन होते हैं तो हम पेंडिंग केसेस पे सुनवाई नहीं होती, इन्होंने ये क्वेश्चन पूछा। तो इन्होंने कहा कि ऐसा नहीं है, जैसे जो एन जे ए सी की जो जजमेंट थी वो वैकेशन के टाइम पे ही आई थी। दूसरा, ये लोग ना जैसे गोवा की जो गवर्नमेंट थी उसके ऊपर केस था 2017 में, तो उसकी जजमेंट भी होली का जो हॉलीडे था ना उस दिन पे आई थी। तो सोचो ऐसा नहीं है कि हम लोग वर्क नहीं करते। आगे ये कह रहे हैं कि लॉ मिनिस्टर ने कहा था कि there is a feeling among the people of India that the long vacation which the court obtain is not a convention of justice seeker. Just law minister Kiren Rijiju जी ने कहा था कि जो हम लोग समझते थे, जो हम हैं पीपल ऑफ इंडिया हैं, ये, ये सोचते हैं कि जो लॉन्ग वेकेशंस है ना जजेस के, वो कहीं ना कहीं ऐसा बता रहे हैं कि जजेस जस्टिस नहीं देना चाह रहे, क्योंकि justice delay is justice denied, है ना, कहते हैं ना justice delay is justice denied. Late तो नहीं होना चाहिए जस्टिस, क्योंकि कई सा-, कई बार पता है ऐसा होता है कि कोई केसेस इतने सालों तक चले जाते हैं कि वो इंसान बुढ़ा हो जाता है, बट उसके, अ, फेवर में जजमेंट नहीं आ पाती। तो इसी के बारे में है। तो इन्होंने कहा कि, अ, आप पेंडिंग, अ, सॉल्व करो, आप वैकेशंस ख़त्म करो, ऐसे किरण रिजिजू जी ने कहा था। तो इन्होंने कहा और आगे स्टेटमेंट पे कहा, it is not possible to work at great speed because the work is voluminous. मतलब बहुत, अ, अलग टाइप का वर्क है जुडिशरी का, उन्हें काफ़ी रिसर्च वगैरह करनी पड़ती है। एंड आगे 1987 के अंदर लॉ कमीशन ने ये सजेशन दिया था कि 50 जजेस को रखो over 1 lakh of people, but ये तो बढ़ाया नहीं। और ये क्वेश्चन पूछ रही हैं कि क्या ये खाली जजेस की जिम्मेदारी है कि पेंडेंसी ऑफ केसेस ख़त्म करो, अगर आपको वर्क दिया है कि जजेस की अपॉइंटमेंट करो तो क्यों नहीं कर रहे। सो, यही है पूरा क्रिटिसिज्म है, मतलब एक्चुअली ये जजेस ने लिखा है पूरा article editorial, so obviously government का क्रिटिसिज्म तो होगा ही। देन, uh, ये टेररिज्म पे है पूरा कि टेररिज्म को कैसे सॉल्व करना है ये वगैरह वगैरह। सो टेररिज्म के ऊपर काफ़ी सारे, अ, कन्वेंशंस और, अ, काफ़ी सारी मीटिंग्स वगैरह करते हैं, जैसे यूएन जनरल काउंसिल के अंदर काउंटर टेररिज्म कमेटी बनाई थी, फिर no money to terror conference, फिर इंटरपोल कॉन्फ्रेंस वगैरह वगैरह बहुत सारी बनाते हैं, बट फिर भी नहीं हुआ सॉल्व। जैसे मेजर टेरर अटैक देखें हम तो, अ, या सितंबर 2011 के अंदर जो टेरर अटैक हुआ था न्यूयॉर्क में, फिर मुंबई में 26 नवंबर को हुआ था, फिर 9/11 का जो अटैक था, ये सारे अटैक्स हुए। बाकी और देखें तो इस्तांबुल में अटैक हुआ था, पेरिस में हुआ, और इन सभी के पीछे कहीं ना कहीं आईएसआई और अलकायदा का हाथ था। तो काफ़ी सारे अटैक हो रहे हैं। और टेररिज्म अभी के लिए तो ठीक है, हमारी, हमारे लिए तो ठीक नहीं है, बट हमारी फ्यूचर जनरेशन के लिए भी ठीक नहीं है। और टेररिज्म का मेन जो टारगेट है वो यूरोप या एशिया तो फिर भी कम है, अफ्रीका और नॉर्थ वेस्ट एशिया बहुत ही ज़्यादा है, जहाँ अलकायदा और आईएसआई बहुत ज़्यादा हाई अमाउंट में हंटिंग और ये सब करते हैं। सो इसी के बारे में बात है। और ये जो आतंकवादी हैं उन्हें कई जगह पनाह भी मिलती है, जैसे अलकायदा के जो आतंकवादी थे, अलकायदा और ओसामा बिन लादेन को भी कई टाइम तक काबुल में रखा गया सेफ तरीके से। एंड तालिबान के अंदर भी अफ़गानिस्तान, सॉरी अफ़गानिस्तान के अंदर भी तालिबान का कब्ज़ा आ गया है। सो ये सारी चीज़ें हैं। और दूसरा अफ्रीका के अंदर सहेल रीजन, वहाँ पे भी काफ़ी ज़्यादा टेररिस्ट एक्टिविटी देखते हैं। तो ये सारे ना आतंकवादी ग्रुप्स अलग अलग हैं, पर इनका मोटो एक ही है, रिलीजन के नाम पे एक्सट्रीमिज़म फैलाना और टेररिज्म को स्प्रेड करना। तो इसका जो इंडिया के अंदर भी अगर हम देखें ना तो ये जो रेडिकलिज्म है वो साउथ में भी ज़्यादा जा रहा है। इंडियन, इंडिया के अंदर जैसे रिसेंटली साउथ में भी हमने कुछ केसेस देखे थे, कर्नाटक में और मैंगलोर के अंदर। सो इसके लिए ना कुछ मेजर्स चाहिए, कुछ नीड्स चाहिए। कैसे कि अब ना आपको टेररिज्म को गुड है या बैड है ये देख के नहीं ट्रीट करना, आपको टेररिज्म को ट्रीट करना है एज अ टेररिज्म। जैसे अफगानिस्तान तालिबान को सपोर्ट करता था पाकिस्तान, अब पाकिस्तान के अंदर जब टेररिज्म स्प्रेड हो रहा है ना तो वो हेल्प मांग रहा है अमेरिका की, क्योंकि ये पाकिस्तानी तालिबान है। तो अगर अफ़गानिस्तान में हो रहा है तो अच्छा है, पाकिस्तान में हो रहा है तो गलत है पाकिस्तान के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो इसे सपोर्ट नहीं करना, टेररिज्म टेररिज्म है, इसे अवॉइड करो, इसे मतलब सही से टैकल करो, ठीक है। गुड और बैड ना देखो फर्स्टली। और सेकेंडली ये जो टेररिज्म के लिए आप एजेंसीज बना रहे हो ना, उसमें पूरे वर्ल्ड को एक साथ वर्क करना चाहिए। सबको टेररिज्म के लिए एक एक पॉइंट पे आना चाहिए और उसके अगेंस्ट में सेम टैक्टिकल्स यूज़ करो, एक प्रॉपर प्लानिंग करो और उसके बाद अप्लाई करो। सो ये था। एंड नेक्स्ट ये था पूरा एडिटोरियल। अब नेक्स्ट गल्फ कंट्रीज़ के अंदर more than half Indian convicted हैं वगैरह वगैरह, मतलब जेल के अंदर, तो ये आप gs2 से लिंक करके देख सकते हो। देन आगे फर्स्ट पेज पे, देन फर्स्ट पेज पे इंडिया और चाइना ने अपना seventeen round of senior level military talk start किए थे ट्वेंटीथ ऑफ दिसंबर को। सो उसके बारे में है और ये सर्विक कैंसर के बारे में बता दिया। So that's all for this video, thank you. अगर अच्छा लगा तो लाइक कर देना।